अगर इसकी माँ ने दूध पिलाया तो हमारी वोट वापस करा दे और दोबारा से चुनाव में आ जाइए। अब क्या तुझे महाराज का पाराज ना बना दे। अरे पहले तो वही बता दे shakshi maharaj कि उन्नाव में जो ये लाशें जारी हैं, उन्नाव में जो कब्रिस्तान बन गया हिंदुओं का, तो तो हिंदू धर्म का ठेकेदार है, बहुत बोलता था। भाइयों, कोई भी व्यक्ति सुप्रीम कोर्ट मत चले जाना, वरना एक जज फिर लोकसभा राज्यसभा चला जाएगा। ram mandir को बनने दें, लुटेरों को जेल जाने दें, पर किसी जज, दूसरे जज को सुप्रीम कोर्ट का, उसका संसद राज्यसभा का मेंबर ना बना दियो। देखिए, ram mandir में जो घोटाला हुआ उसमें साफ आया, जो कागज भी दिखा रहे हैं, मैं जो न्यूज़ 24 भी दिखा रहा है और संजय सिंह भी बोल रहा है और भी नेता बोल रहे हैं कि एक प्लॉट है, उस प्लॉट के दो टुकड़े हैं, आठ हज़ार वो दस हज़ार गज स्क्वायर मीटर है या गज है, उसकी रजिस्ट्री आठ करोड़ में होती है, और जो दूसरी रजिस्ट्री उसी ज़मीन एक ही व्यक्ति की है, प्लॉट दो कर दिए, और एक प्लॉट की रजिस्ट्री साढ़े अट्ठारह करोड़ में ram mandir को दी जाती है। मैं एक चीज़ पूछना चाहता हूँ सरकार से और योगी जी से, क्योंकि योगी जी ने उसे क्लीन चिट दी है। वैसे तो हमें सरकार से कोई मतलब नहीं था, क्योंकि हम तो सब जो भी देश के हैं राम भक्त, जिन्होंने चंदा दिया, भगवान राम की आस्था में चंदा दिया था कि उनका भव्य मंदिर बने, लेकिन हमें क्या पता था कि हम राम के मंदिर के लिए चंदा दे रहे हैं और वहाँ चंदा चोर आ गए हैं। ये चंदा चोर हैं। देखिए, पाँच करोड़ अस्सी लाख रुपए उस जमीन का सर्किल रेट है, और सर ये सारा किसान खड़ा, किसी से पूछ लेना, सब बैनामा करते हैं। सर्किल रेट से कम में बैनामा नहीं हो सकता, ज़्यादा में कितने में ही कर लो। पाँच करोड़ अस्सी लाख जब उसका सर्किल रेट था, तो वो दो करोड़ में चंपत को चंपा का लगा, चंपक लगाने के लिए कैसे बैनामा हुआ? और जबकि डीएम और एडीएम उस कमेटी के मेंबर हैं, तो ये डीएम भी उसमें मिला हुआ है, एडीएम मिला हुआ है, और ये चंपत जो है, ये चंपत तो सिर्फ चंपत ही लगाता जा रहा है, चपत लगा रहा दबा के। भगवान, मैं जब ही तो कहता हूँ राम नाम की लूट है, लूट सके तो लूट, इन्होंने तो वो मचा रखा, तो ये तो लूटने पे लग रहे हैं। और मुख्यमंत्री ने उसको फाइल को जब बुला मंगाया था, हमें लगा था कि इसमें कार्रवाई करेंगे, लेकिन अपने यारों को बचा रहे हैं और मुख्यमंत्री ने क्लीन चिट दे दी। हमें बता दे, राजस्व की भी चोरी, राम मंदिर के धन की भी लूट, तो ये मंदिर बनाना नहीं चाहते हैं।
ये तो मंदिर के नाम पर राजनीतिक रोटियां सेकना चाहते हैं। हम चाहते हैं ram mandir बने, देश का हर नागरिक चाहता है ram mandir बने, लेकिन ये जो लूट कर रहे हैं इन्हें सजा भी मिले। और मैं तो सब भाइयों से एक नारा भी देता हूँ, भाइयों कोई भी व्यक्ति सुप्रीम कोर्ट मत चले जाना, वरना एक जज फिर लोकसभा राज्यसभा चला जाएगा, बिल्कुल चला जाएगा। तो इसलिए ram mandir को बनने दें, लुटेरों को जेल जाने दें, पर किसी जज, दूसरे जज को सुप्रीम कोर्ट का उसका संसद राज्यसभा का मेंबर ना बना दियो। हमें प्रॉब्लम है कि हमने वोट दी है, हमारी वोट वापस कर दे, वोट वापस कर दे इस किसान की। चंदा क्या मांगेंगे हम, चंदा तो हम दे चुके, हमने वोट दे के बनाया था shakshi maharaj को भी, तो हमारी वोट वापस कर दे। अगर इसकी माँ ने दूध पिलाया तो हमारी वोट वापस करा दे और दोबारा से चुनाव में आ जाइए। अब क्या तुझे महाराज का पाराज ना बना दे। अरे पहले तो वही बता दे shakshi maharaj कि उन्नाव में जो ये लाशें जारी हैं, उन्नाव में जो कब्रिस्तान बन गया हिंदुओं का, तो, तो हिंदू धर्म का ठेकेदार है, बहुत बोलता था। जवाब दे, तेरे संसदीय क्षेत्र में बना है, जवाब क्यों नहीं देता? ram mandir को लूट रहे हैं, राम के नाम पे कितने दिन लूटेंगे? पहले चौदह सौ करोड़ का घोटाला कर चुके। और बड़े भाई ये जमीन, ये तो एक टेलर है, अभी तो सीमेंट रोडी बदरपुर पत्थर किस किस में लूट होगी ये भी बाकी है, देखना। देश का चंदा सारा वापस कर दो, फिर तेरे पे बचेगा क्या? फिर काहे से मंदिर बनाओगा? और हमने चंदा वा-, लूटने के लिए थोड़ा ही दिया है। जो लुटेरा होगा डंडा इतना बजाएगी देश की जनता, उसने भगवान के नाम पे दिया है। और इस यहाँ भगवान में आस्था है, इन नेताओं में आस्था थोड़ा ही है। और अगर इन्हें इतना ही च-, वापस करने का शौक है तो हिंदुस्तान की दी हुई वोट वापस कर दे। हम अपना चंदा वापस नहीं मांगते, हम अपनी वोट वापस मांगे हैं। वोट वापस करो, तब पता चल जाएगा shakshi maharaj को भी, और shakshi maharaj को नहीं, देश के प्रधानमंत्री को भी पता चल जाएगा कि जनता ने अब वोट वा-, वापस मांगनी शुरू करी है। राइट टू रिकॉल का अधिकार ला दो ना, पता चल जाएगा कौन सा जो भी नेता करेगा, राइट टू रिकॉल कर देगी जनता। तो उसे इसलिए कानून को नहीं लाते, जिस कानून में ये नेता फंसते हैं उस कानून को नहीं बनाएंगे, जिस कानून में जनता फंसती है। अब आप देखो, मेरे खिलाफ एफ आई आर दर्ज कराओ, पुलिस ले जाएगी ठाके। रामदेव के खिलाफ कितने मुकदमे दर्ज हो गए, पुलिस क्यों नहीं उठाती? संविधान तो एक है, संविधान की धाराएं एक है, तो उसे क्यों नहीं पकड़ते? ये इस देश में जो दोहरी राजनीति चल रही है, दोहरा संविधान चल रहा है, ये उस सब की लड़ाई है।